Hello friends, Nitusri online classes में आपका स्वागत है। तो हम लोग फुल पटियाला का कटिंग पहले ही कर चुके हैं, आज उसका स्टिचिंग क्लास है। तो चलिए हम लोग स्टिचिंग स्टार्ट करते हैं और देख लेते हैं कि कैसे करना है। तो ये रहा फुल पटियाला। मैंने सोचा कि एक बार आपको इस तरह से दिखा दूं कि कैसे हमें सिलाई करना है इस पर। ये देखिए, ऐसे हमें सेट करना है और हमें ना यहाँ पे जो मोहरी है, मोहरी के लिए जगह छोड़ते हुए हमें ऊपर की तरफ से सिलाई लगानी है इसको, ना कि नीचे की ओर से। तो चलिए हम लोग स्टिच कर लेते हैं। अब ये हाफ इंच से थोड़ा सा कम मात्रा में लेके हमें जो कपड़ा सिलना है, ज़्यादा कपड़ा नहीं लेना है इसमें, क्योंकि हम लोग इस कपड़े को थोड़ा पलट कर फिर से इसको हम लोग सिक्योर करेंगे, मतलब उल्टा करके इसको पक्का सिलाई देंगे। इसलिए ये सिलाई उल्टी तरफ लगाना है हमें, सीधी तरफ ये सिलाई नहीं होगा, उल्टी तरफ ही होगा। तो जैसा ये सिलाई हो रहा है एक बार उस तरह से हमें पूरा सिलाई लगा लेना है। बिल्कुल ध्यान से सीधी सिलाई लगानी है। आज मैं स्टिच नहीं कर रही हूँ, मेरे साथ काम करती हैं वो स्टिच कर रही हैं और मैं सूट कर रही हूँ। तो जैसे आप देख रहे हैं, नाखून के सहारे हम ये इसको फिनिशिंग कर लेना है। और उसके बाद ये देखिए, अब हाफ इंच के आसपास हमें सिलाई लगानी है। तो जैसा सिलाई मैं शो में दिखा रही हूँ वीडियो में, उसी तरह से आपको सिलाई लगा लेना है। मैं आपको क्लियर करके इसलिए दिखा रही हूँ ताकि आप अच्छे से इसको कर पाओ, कहीं भी आपको कोई दिक्कत ना हो। मैंने तीन तरह से पटियाला आपको बताया और तीनों में अलग-अलग तरीके से मैंने इस स्टिच को सिक्योर करने की बताई है आपको कि कैसे हम इसको सिलाई पक्का कर सकते हैं। आप अगर आप तीनों वीडियो देखेंगे तो तीनों में अलग-अलग तरीके से मैंने इसको सेट करा है। ये वाला सबसे अच्छा है और इससे ज़्यादा अच्छा फिनिशिंग आता है। तो आपको पूरे पटियाला जहाँ जहाँ हमारा स्टिच पड़ेगा इस पटियाले में, हर जगह हम लोग इसी तरह से स्टिच कर लेंगे, हर पार्ट को इसी तरह से ऐड कर लेंगे और इसी तरह से इसको सिक्योर कर लेंगे।
जिस तरह से मैंने पहले आपको दिखाया था बिछा कर फर्श पे कि कैसे इसको स्टिच करना है, इसके सारे पार्ट को हमको इसी तरह से अरेंज कर लेना है। ये देखिए कितना अच्छा फिनिशिंग आया है और बैक में भी उतना ही अच्छा फिनिशिंग आया है। इस तरह से हमारा स्टिच करने से हमारा जो पटियाला होता है वो फटता नहीं है और बैक साइड में कपड़ों की जो रेशा होती है वो नहीं निकलता है। तो आप भी इस तरह से स्टिच करें। हमें सारे कपड़े एक साथ करके हमें ऐड कर लेना है। सीधा और उल्टा देखते हुए, ध्यान देते हुए हमें ये स्टिच लगाना है कि हमारा जो कपड़ा है वो उल्टा और सीधा ना, क्योंकि हमें पहले उल्टा में स्टिच करना है और फिर स्टिच करने के बाद इसे सीधा करना है। तो हमको ये बिल्कुल ध्यान से करना होगा ताकि हमारा कपड़ा जो है रॉन्ग साइड से ना सिल जाए, क्योंकि हमें आदत होती है नॉर्मली वो ऐसे सीधा करके फाइनली सिलने का, लेकिन हम लोग पहले इसको आ, सीधा में ही स्टिच लगाना है, मतलब राइट पार्ट में स्टिच लगाना है। और फिर जब हम इसको उल्टा करके सिलेंगे तो वो रॉन्ग साइड हो जाएगा और फिर हमारा राइट साइड फिनिशिंग आ जाएगा। तो बिल्कुल ध्यान रखें कि ये जो सिलाई हम लोग हैं राइट पार्ट में, मतलब सीधा में ही लगाएंगे। जैसा हम लोग नॉर्मली उल्टा साइड में सिलाई स्टार्ट करते हैं, लेकिन इसमें हमें सीधा करना है ताकि इसको उलट के हम लोग उल्टा कर सकें। तो जैसा कि आप देख रहे हैं वीडियो में, बिल्कुल इसी तरह से आपको सारे पार्ट ऐड कर देने हैं और सारे पार्टों की सिलाई कर लेनी है अच्छे से। मैं एक बार और आपको दिखा दे रही हूँ कि कैसे इसको सिक्योर सिलाई हमें लगानी है। ये राइट पार्ट है, सीधा पार्ट, और ये नाखून के सहारे हम लोग थोड़ा सा इसको ये सेट कर लेते हैं, बराबर कर लेते हैं, बैठा लेते हैं। और बिल्कुल बराबर करते हुए हमें यहाँ पे स्टिच लगाना है ताकि हमारा जो सिलाई है वो खुले नहीं और अच्छे से सेट हो जाए और एक्स्ट्रा कपड़ा इसमें स्टिच ना हो। आगे पीछे हम ये देखते हुए सिलाई करेंगे। अब बिल्कुल उंगली के सहारे इसको देख देख के हमें सिलाई करना है कि कहीं से भी ज़्यादा कपड़ा इसमें ना दब जाए। तो इसी तरह से आपको भी पूरे पटियाला जो है दोनों पार्ट हमें दोनों पैरों की जो पार्ट है उसको अच्छे से अटैच कर लेना है इसी तरह से। दोनों पैर की सिलाई हो चुकी है। अब हम लोग मियानी को कट कर लेते हैं। मियानी हमें ना ही थोड़ा छोटा काटना है ना ही बड़ा कटेगा, थोड़ा सा बिल्कुल इस तरह से हम लोग मियानी कट करेंगे और उसको ऐड कर लेंगे हमारे क्रोच एरिया साइड में। जैसा कि मैंने पहले जितना पटियाला बनाया है उसमें आपको बताया है कि हमें कहाँ पर मियानी ऐड करना होता है। तो ये देखिए हम लोग यहाँ पे मियानी ऐड कर लेते हैं और इसको भी बिल्कुल उसी तरह से हम लोग स्टिच करेंगे राइट पार्ट में, राइट साइड, और फिर इसको उल्टा करके स्टिच करेंगे तो हमारा आ जाएगा साइड।
ऐसे सिलाई करने से हमारा जो पटियाला होता है वो बेहद ही मज़बूत और अच्छा फिनिशिंग वाला दिखता है तो इसीलिए मैं ऐसे सिलाई कर रही हूँ। तो ये देखिए फ्रेंड्स, सिलाई करते हुए इसी तरह से हम लोग सिलाई लगा लेंगे और इसको मैंने उलट दिया है और ये देखिए इस तरह से हमें सिलाई लगा लेना है। तो इसी तरह हम लोग दोनों तरफ़ अपना मियानी ऐड कर लेंगे दोनों पार्ट की तरफ़ और ऐड करने के बाद अच्छे से सिक्योर करते हुए हमें स्टिच लगा लेनी है अच्छे से। तो ये देखिए हमारा ये दोनों पार्ट का मियानी ऐड हो चुका है। अब हम लोग इसमें दोनों पैर जो होता है उसको हम लोग अटैच कर लेते हैं अच्छे से। अब दोनों पैर का जो भाग है पटियाला का, उसे हम आमने सामने करते हुए अच्छे से इसको एक दूसरे के आमने सामने करते हुए हमें स्टिच लगा लेना है। और इसमें भी बिल्कुल उसी तरह से हमें स्टिच लगाना है, पहले सीधा टाइप में और फिर जाके उल्टा में स्टिच करेंगे तो हमारा जो ये पटियाला का अच्छे से सिक्योर हो जाएगा। तो इसी तरह से हमें स्टिच लगा लेना है दोनों पैरों की वो क्रॉच एरिया पकड़ते हुए और ये देखिए मियानी वाली साइड को। और बिल्कुल ये मियानी और ये जो पैरों की स्टिच होती है क्रॉच एरिया के, बिल्कुल जैसे मैंने पहले बताया है उसी तरह से हमें इसमें सिलाई लगा देना है। उसी तरह से हम लोग इसको स्टिच कर लेंगे। तो ये देखिए फ्रेंड्स, दोनों पैर जो है वो क्रॉच एरिया ज्वाइंट हो चुकी है। अब इसको हम लोग जो एक्स्ट्रा पार्ट है उसको छांट लेंगे और क्या, ताकि हम लोग जब इसको सिक्योर करके सिलाई करें तो ये जो है कपड़ा बाहर ना नज़र आए। इसी तरह हमें स्टिच लगा लेना। फिर इसको अब बाहर से हम लोग उसी तरीक़ा से जैसे सबको हम लोग स्टिच किए हैं, सिक्योर किए हैं, उसी तरह से हमको इसे भी सिक्योर कर लेना है। इसी तरह से हम लोग दोनों साइड का क्रॉच एरिया को अच्छे से स्टिच कर लेंगे, जैसा कि हम लोग अभी कर रहे हैं। तो ये देखिए फ्रेंड्स, कितना अच्छा फिनिशिंग आया है और बहुत ही अच्छे से स्टिच हो गया है। और इसका दोनों क्रोच एरिया को हम लोग इसी तरह से अपना स्टिच कर लेंगे। ये देखिए ऑलरेडी हो चुका। अब दोनों को ऐड करते हुए हम लोग को स्टिच लगा लेना है अच्छे से। ये इस तरफ़ भी बिल्कुल ध्यान से लगाना है, उल्टा और सीधा देखते हुए। फिर इसको इसी सहारे हम लोग स्टिच कर लेते हैं। तो ये देखिए फ्रेंड्स, दोनों क्रोच एरिया जो है उसका स्टिच हो चुका है बिल्कुल फिनिशिंग से। और ये फुल अब पटियाला इसलिए देखिए बहुत सारा घेर हो रखा है इसमें।
अब इसमें हम लोग पिछले में जैसे हम लोग मार्जिन किए थे कि हमें कहाँ से प्लेट करना है और कैसे करना है, जैसे पीछे पटियाला में मैंने बताया था, इसी तरह से इसमें भी हमें प्लेट लगा लेना है। और ये देखिए हमारे साथ जो काम करती है आपका रास्ता और आसान कर ले रही हैं। किसी आप पिन या पेचकस या किसी के सहारे भी आप ये प्लेट एकदम इक्वली आप लगा सकते हो इस तरीक़ा से। ये विधि भी बहुत अच्छा है, ये एक चम्मच की सहायता से भी हो जाता है। तो आपको भी इसी तरह से प्लेट लगा लेना है, बिल्कुल एक बराबर करते हुए। अब फ्रंट में जैसे हमने पहले पटियाला में किया था प्लेटिंग, बिल्कुल उसी तरह से हम लोग इसमें भी प्लेटिंग लगाएंगे। तो बिल्कुल उसी तरह प्लेट लगा लेना है। वीडियो हमारा लंबा हो जाएगा इसलिए थोड़ा थोड़ा सा स्किप करके मैं दिखा रही हूँ आपको, क्योंकि पहले बता ही चुकी हूँ तो बार बार क्या बताना, बस थोड़ा सा फॉलो करना था कि हमारा फुल पटियाला का सिलाई कैसे होता है। तो बिल्कुल इसी तरह से आप लोग भी प्लेटिंग कर लें, जैसे पहले हम बताए थे उसी तरीक़ा से बेल्ट के अनुसार ये सब होता है प्लेटिंग। तो ये देखिए फ्रेंड, इसी तरह से आपको प्लेट कर लेना है। किसी भी पिन या ये स्टिच ओपनर की सहायता से कर रही हैं और काफ़ी सुविधा होता है इससे। स्टिच हमारा जो होता है प्रॉपर सारे कपड़ा पे हो जाता है और प्लेट का जो स्टिच है वो छूटता भी नहीं है। तो इसी तरह से आपको पूरे में स्टिच लगा लेनी है, पूरा प्लेट कर लेना है। ये प्लन प्लेट भी जो है हमारा वो फ्रंट में ही आएगा। फ्रंट में सारा प्लेट करने से जो पटियाला का लुक होता है ना वो बहुत ही अच्छा आता है। तो आपको इसी तरह से कर लेना है। और प्लेटिंग हम लोग अपना जो बेस्ट बेल्ट होता है उसी के अनुसार हमें करना पड़ता है कि जितना हमारा बेस्ट बेल्ट हो उसी के अनुसार सारे कपड़ों में प्लेटिंग हमें डालनी पड़ती है। तो ये बिल्कुल ध्यान रखें आप, पहले मैं बता चुकी हूँ बिल्कुल क्लियर करके कि हमें बेस्ट पट्टी का और पटियाला का मेजरमेंट करके कैसे हमें प्लेट करना है। तो आप previous vedio देखना बिल्कुल ना भूलें, मैं डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक दे दूँगी। तो प्लेट हमारा हो चुका है फ्रेंड्स, और ये है बेस्ट पट्टी जो तैयार कर रही हूँ। देख लीजिए कि कैसा बनेगा। बेस्ट पट्टी का डिटेल वीडियो मैं पहले ही डाल चुकी हूँ, इसलिए इस वीडियो में मैंने थोड़ा सा स्किप कर दिया। तो आप previous vedio देखना बिल्कुल ही नहीं भूलिए, मैं डिस्क्रिप्शन में लिंक ज़रूर दे दूँगी, तो आप उधर से जाके आप देख सकते हो कि वेस्ट पट्टी का क्लियर सिलाई हम लोग कैसे करते हैं step-by-step अच्छे से। तो आप ज़रूर देखिए डिस्क्रिप्शन लिंक। तो ये देखिए फ्रेंड्स, इसी तरह आपको सिलाई लगा लेना है। और ये डोरी वाली स्पेस है जहाँ पे हम लोग स्टिच कर रहे हैं, बिल्कुल इसी तरह से आपको सिलाई लगाना है इस पे।
आप चाहे तो इस जगह पे दो बार सिलाई भी लगा सकते हो या सिंगल सिलाई भी रख सकते हो। तो ये देखिए फ्रेंड्स, हमारा बेस्ट पट्टी हो गया है रेडी। अब हम लोग हमारा जो लोअर है उससे हम लोग इस बेस्ट पट्टी का मेजर कर लेंगे, नाप लेंगे कि कहीं छोटा बड़ा तो नहीं हुआ है। और फिर जाके हम लोग इसको बेस्ट पट्टी में हमारा लोअर पार्ट जो है पटियाले का उसको हम लोग ऐड कर देंगे। तो पहले देख लेते हैं हमारा फ्रंट साइड किधर है। इसी तरह से ये देखिए बैक में हम लोगों ने प्लेट कम रखा है, फ्रंट में ज़्यादा है, तो हम लोग वही सीधा राइट पार्ट से हम लोग करके लगा देंगे इसमें। ये देखिए हम लोग बस उसी तरह से लगा रहे हैं, सीधा से सीधा में ही हमें सिलाई करना है, जैसा कि हम लोग पहले इसको कर चुके हैं। सीधा तरफ से सिलाई करके फिर से हम लोग उल्टा करके स्टिच लगा देंगे, तो हम लोग को एक्स्ट्रा सिलाई करना नहीं पड़ेगा इसमें। तो आपको भी इसी तरह से सिलाई लगा लेना है। तो चलिए फ्रेंड्स, अब दोनों लोअर और बेस्ट पट्टी को ऐड कर देते हैं हम लोग। और देखिए ये नाप मेजर कर लेते हैं, ये बिल्कुल इक्वल है, ज़रा सा भी बड़ा और छोटा नहीं है। तो अब दोनों कपड़ा को अच्छा से पकड़ते हुए हमें स्टिच लगा लेना है इसी तरह से। और इस पर आप सिंगल सिलाई लगाओ चाहे डबल, क्योंकि बाद में हमको इसको उल्टा करके भी सिलाई तो लगानी ही है, क्योंकि ये तो राइट पार्ट है। जैसा कि हम लोग सारा अभी राइट पार्ट में ही स्टिच करके फिर से उल्टा करके स्टिच कर रहे हैं स्टिच को सिक्योर करने के लिए। तो इसी प्रकार से हमें पूरा का पूरा बेस्ट पट्टी में कमर गोल करके सिलाई लगा देना है टोटल इसी तरह से पूरा। तो ये देखिए फ्रेंड्स, लगभग हमारा सिलाई ये पूरा हो चुका है और मैंने इस पर डबल स्टिच लगाया है, क्योंकि कभी-कभी कपड़ा ऊपर नीचे छूट जाता है, उसको सिक्योर करने के लिए हम डबल सिलाई कर ले रहे हैं ताकि हमारा कपड़ा कहीं से भी नहीं छूटे और ये अच्छे से सिक्योर हो जाए। तो इसी तरह से आपको सिलाई लगा लेना है और फिर इसको हम लोग टर्न करके एक सिलाई लगाएंगे ताकि हमारा जो ये पटियाला है पूरी अच्छे से स्टिच हो जाए और कहीं से भी इसका सिलाई ना छूटे। तो ये देखिए ये सिलाई हो चुका है। अब हम लोग इस पार्ट को पकड़ के स्टिच कर लेते हैं। इस तरह से पटियाला बनाने के लिए और इस विधि से बनाने के लिए हमें पटियाला का जो लंबाई है कम से कम एक दो इंच ज़्यादा लेना पड़ेगा हर तरह से, क्योंकि स्टिच में इसमें ज़्यादा कपड़ा चला जाता है। हम लोग जैसे स्टिच कर रहे हैं इस विधि से, तो बिल्कुल आप ये स्टार्टिंग में ध्यान रखें कि इसमें हमें कपड़ा थोड़ा सा ज़्यादा लेना पड़ता है लंबाई। और इसी तरह से हमें पूरा पटियाला का स्टिच लगा लेना है।
तो ये देखिए फ्रेंड्स, हमारा स्टिच लगभग ये पूरा हो गया है, लास्ट में आ गया है लगभग, यानी बेस्ट पट्टी और लोअर का पार्ट ये पूरे अच्छे से ऐड हो चुका है। अब हम लोग मोहरी बनाना स्टार्ट करते हैं इसका। तो चलिए देख लेते हैं मोहरी कैसे बन रहा है। तो जैसा कि मैंने पिछले पटियाला में आपको बताया कि मोहरी और बकरम क्या होता है, उसी तरह से इसमें बकरम को जितना आपको पतला या चौड़ा आपको बेल्ट लगाना है इसमें मोहरी का उतना पतला कर लीजिए, चाहे मोटा कर लीजिए। बिल्कुल इस विधि से आपको टर्न करते हुए इसमें सिलाई लगा लेना है। तो स्टार्टिंग में हम लोग बिल्कुल थोड़ा सा ही ऐसे करके हम लोग सिलाई लगाएंगे और फिर इसको टर्न करके सिलाई लगा लेंगे। इसी तरह से हमें दोनों जो पैरों की मोहरी है उसको हमको बना लेना है और इसी तरीक़ा से हम लोग स्टिच कर लेंगे। देखिए इक्वल करते हुए, और ये ध्यान देना कि हमारा जो ये कपड़ा हो अंदर से बिल्कुल श्रिंक ना हो और ये अच्छे से स्टिच हो जाए। ये भी ध्यान देना है कि ये स्टिच अच्छे से हो। और हम लोग इस पटियाला में अच्छे से वो क्या होता है जिग जैग या पूरा सिलाई हमें नहीं करना है, बिल्कुल हल्का सिलाई लगाना है, ज़्यादा नहीं लगाना है। बस ये ध्यान देना है कि नीचे से कपड़ा हमारा मुड़ा ना हो और सिंपली सिलाई हो जाए अच्छे से। बस हम लोग ऊपर साइड में दो सिलाई लगाएंगे और नीचे में दो सिलाई लगाएंगे, यानी हमारा मोहरी लगभग रेडी हो जाएगा ऐसे ही। इसी तरह हम लोग दोनों मोहरी जो है उसको तैयार कर लेंगे। तो ये देखिए ऊपर में हम लोगों ने डबल सिलाई ले लिया है। अब ये नीचे में हम लोग डबल सिलाई कर लेंगे यहाँ पे। इसके बाद हमारा ये मोहरी रेडी हो जाएगा। इसी तरह हमें दोनों मोहरी को कर लेना है रेडी। तो ये देखिए फ्रेंड्स, दोनों मोहरी हो गया है रेडी। अब हम लोग ये अपना मोहरी का मेजरमेंट ले लेंगे कि हमें सिक्स इंच चाहिए कि कितना चाहिए, उस हिसाब से हम लोग इसको अब हम लोग स्टिच कर लेंगे। यानी ये पटियाला का जो है ये फाइनल स्टिच है। ये स्टिच साइड स्टिच करके हमारा पटियाला कंप्लीट हो जाएगा। इसके बाद यहाँ पर भी हमें थोड़ा सा एक अलग सा स्टिच है, तो बिल्कुल आप ध्यान से देखिए। हम लोग क्या होता है कि बहुत ज़्यादा कपड़ा होने के कारण, उरेब होने के कारण ये जो लाइन है वो थोड़ा सा ज़्यादा लंबा हो जाता है, तो उसमें हम लोग एक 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 प्लेट करके चलेंगे तो ये हमारा जो पटियाला का लुक भी है वो बहुत अच्छा आता है इससे। और ये नीचे से लटका हुआ भी लंबा नहीं लगता है ज़्यादा, तो ये ध्यान दीजिए। इसी तरह से हमें इसको कर लेना है।
और ये उरेब है तो इधर के तरफ हमें सिलाई भी ध्यान से लगाना है कि ज़्यादा दबा हुआ सिलाई नहीं, ज़्यादा आपको प्लेट नहीं लगाना है, बस तीन चार चार इंच की दूरी पे आपको एक एक छोटा सा प्लेट करके लगा लेना है। इसी तरह से हमें पूरा पटियाला का सिलाई कर देना है। ये साइड सिलाई है, ये मेन सिलाई होता है, तो आप बिल्कुल ध्यान से सिलाई करें कि हमारा सिलाई खुले नहीं और दोनों कपड़ा बराबर करते हुए स्टिच लगाएं ताकि दोनों पैरों में देखिए ये जहाँ जो जो सिलाई ऊपर है सेम टू सेम नीचे में भी उतना ही आ रहा है। तो आपको ये बिल्कुल ध्यान रखना होगा कि हमें ये स्टिच कैसे करना है ताकि हमारा पूरा जो ऊपर और नीचे का कपड़ा दोनों हमारा बराबर आए। और इस पैर में भी हम लोग उसी तरफ से प्लेट लगाना शुरू करेंगे, थोड़े थोड़े दूरी पे एक एक प्लेट, मतलब कुल पाँच से छः प्लेट लगाना है हमें। अब बिल्कुल छोटी छोटी, कोई बड़ी नहीं लगाना है। बस इससे क्या होता है कि हमारा जो पटियाला का लुक है वो बहुत ही अच्छा आता है। आप एक बार करके देखिएगा, आपको खुद समझ में आ जाएगा कि सच में ये आइडिया बहुत अच्छा है। तो इसी तरह से हमारा पटियाला जो है ये कंप्लीट हो गया। आपको डबल सिलाई कर दीजिए, आप थोड़ा सा सिक्योर करने के लिए डबल सिलाई कर दीजिए। ये देखिए फ्रेंड्स, हमारा full patiyalla हो गया है रेडी। अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लग रही है तो गाइज हमें लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, शेयर कीजिए, साथ ही साथ अपना कमेंट्स करना बिल्कुल नहीं भूले friends. Thanks for watching, bye bye.